मैं निकल मैसेज किया था इसी मैसेज को देखकर आप आप आए हैं कि आज जंतर मंतर पर जो महिला के संसद बैठ रहा है और मेरी इच्छा थी कि मैं उसमें जाओ पर आप आपका क्या कहना कि मुझे नहीं जाना चाहिए अगर रिक्वेस्ट नहीं मानू तो यह गयर कानूनी तो नहीं होगा अगर इन्यजिये कर सकते हैं और मैं उसका रिस्पेक्ट भी करती हूं पर मेरी इच्छा थी कि हमारी 200 महिलाइं हमारा जो प्रिशी कानून आपको मालूम ही है, उसको लेकर आठ महीने से आंदोली थे, पांसो किसान अपने शहीद हो चुके हैं, और आज महिला है जंतर मंतर पर हैं. मेरे जाने से law and order कैसे खराब होगा, मैं तो कानून की सबसे जादा मानने वाली हूँ, कभी 27 साल की राजनीदी में कानून नहीं तोड़ा, और आज भी कभी कोशिश नहीं है. इसी हमारी कोशिश की राजी, पर मैं आप मुझे रिक्वेस्ट कर रहे हैं, पर मैं यही कह रही हूँ, अगर मेरी आप से रिक्वेस्ट हो कि मुझे जाने दीजिए, जंतर मंतर में कुछ नहीं, सिर्फ महिलां जो हमारी देश भर की किसान आई है, अपनी आवाज को उठा मुझे रोकेंगे, मैं सिर्फ यह पूछ रही हूँ, आप रोकेंगे, आप नहीं जाने देंगे, तो आप सब मुझे नहीं जाने देंगे, साथियो, अपने घर पे हूँ, आज 26 जुलाई को किसान संगत नो ने घोशना की थी, कि वो जो है, जंतर मंतर पर, दोसों महिला, म चर्चा करेंगी, नियुमतन समर्थन मुले कानून पर मांग उठाएंगी, और वो मांग, देश की संसत चल रही है, वहाँ उठेगी, लेकिन आप देख रहे हैं, मेरे घर में, जो है, वो पुलीस आच चुकी है, उनका कहना है कि वो मुझे निवेदन कर रहे हैं, कि मैं ज कानून के तहर, देश की जो सरकार है, क्योंकि दिल्ली पुलीस मुझे मालूम है, अगर उनका संयोग ना होता, तो आज किसान जंतर मंतर पर ना होते हैं, आज किसान जंतर मंतर पर इसलिए दिल्ली पुलीस कमिशनर सहाब आपका धन्यवाद करती हूँ, आपका कि कर्जदार जरूर हूं उसका अन खाती हूं मैं ही नहीं इस ताले बंदी में जिस 80 करोड लोगों को देश की केंदर की सरकार मुफ्त राशन के दावे कर रही है वो भी इसी अंदाता के दम पर हो दे पा रही है उसे समझना होगा और आज उस अंदाता का कर्ज उतारने के ये इच्छा थी कि दिली के जंतर मंतर पर बैठे हुए हैं पांसो से ओपर किसान शहाईद हो चुके हैं आत्वा महीना चल रहा है संसद चल रही है क्यो नहीं हमारे परदान मंतरी जी एक दिन का संसद सत्र पूरी तरह हमारे अनदातों को समर्पित कर देते क्यो नहीं पूलिस मेरे घर पर आकर बैठी हुई हैं मुझे रोक रहे हैं अब हम बात करेंगे बात्ची से रास्ता निकालेंगे या तो यूहीं देखते हैं सच्छो साब अपनी टीम के साथ कब तक मुझे यहां बिठाय रखते हैं या बीच का कोई रास्ता निकलता है मैं वहाँ ज कियेगा कि हम आपके साथ आपकी मांगों के साथ पूरी ताकत बनकर खड़े थे राहूल गांधी जी के नितित में खड़े हैं और खड़े रहेंगे संसद के अंदर राहूल गांधी जी के नितित में कॉंग्रेस के संसद आपकी किसानों के लड़ाई को लड़ रहे हैं औ और बाहर से हमारी जैसे लोग भी आपकी सानों के अंददाताओं के साथ ताकत बनकर खड़े हुए हैं। गांदी वादी तोर तरीकों से यह अंदोलन आगे बढ़ रहा है और यही लोकतंतर की असली ताकत है कि इस देश में लोकतंतरिक तरीकों से गांदी वादी तरीकों से अगर कोई भी आवाज उठे उसे दवाने की कोशिश नहीं करने चाहिए। तो मैं दिल्ली पुलीस के मनाने की कोशिश करूँगी कि आप मुझे यहां से जंतर मंतर जाने दें। अगर नहीं भी जाने दिया तो मैं आप सबी साथियों को कहूँगी। पुरी की पुरी कॉरी कॉंग्रस का समर्थन किसानों के साथ है। मुझे नहीं मालूम सब को समय दिया था खासों से महिलाओं को दिल्ली की महिलाओं से अपील की थी कि आज महिला किसान अपनी संसत बुला रही है तो दिल्ली की महिलाओं को वहां पोचना चाहिए उन्हें सुनना चाहिए इंक रिशी कानूनों पर उनकी क्या राए और मैं तो ये भी कहती हूँ कि जो प्रधानमंत्री जी कहते हैं, ग्यारा महिला मंत्री उन्होंने जो है बनाई है, महिला मंत्री, एक ने तो किसानों को हमारे आनशादाताओं को मावाली तक कहा भी कुछ तिन पहले ना, आम सब ज ई जाँ चुके है कौन महिला सांसद है. लेकिन उन महिला सांसदों से कहूंगी मंतरी है आप, आएए ना आये जंतर मंतर पर आप पक्ष रखिएगा हमारी महिला किसान अपना पक्ष रखेगी. और इसमें जो चर्चा होगी उसे हमारे जैसे लोग जो ना किसान महीं है और ना संसत किसानसद है ना मंत्री है सुनेंगे और यही लोकतंत्र को मजबूती देखा लेकिन य Canyon reaches तरीकें है ये ये जो सी तरीकें है मैं माफी चाहूंगी इन तरीकों से देश का लोकतंत्र नहीं चलेगा ये आवाजे ताकत सत्ता के डम पर आपको चल नहीं सकते है मेरा निवेदन है बहुत से साथी कह रहे हैं कि मुझे जाना चाहिए लेकिन मैं चाहती हूँ कि मैं कानून के डाइरे में रहते हुए पुलीस की इजाज़त के साथ जाऊं अगर जाऊं तो वरना जोड़ जबरदस्ती से क्या हासिल होगा या आप भी जानते हैं मैं भी जानती हूँ कि कुछ हासिल नहीं होगा बीच के रास्ते निकालने की कोशिश है बहुत एक अच्छे महौल में हमारे सच्चो साहब कहें और उनकी पुली टीम बैठी हुई है बातचीत कर रहे हैं कोशिश कर रही हूँ रास्ते निकलेंगे पर इस तरह से मैं कहूँ अगर आप कहेंगे डिटेन कर लिया अलकाल नामबा को और आपका जंतरमंतर दिली संसद में किसानों के नहीं जाने देंगे तो मैं यह कहूँगी यह राहुल गांदी जी पुरी कॉंग्रेस की आवाज किसानों की आवाज संसद से सडकों तक गुंजेगी और तब तक गुंजेगी चब तक यह तीन काले कृशी कानून वापिस नहीं लिये जाते हैं तब तक जै हिंत जै भारत